हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. इस वीडियो में हम भारत के सभी मुख्य न्यायाधीशों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो जुड़ी अपडेट्स के लिए मेरे इन सोशल मीडिया हैंडल्स को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। सो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको मैं बता दूं, भारत में 1950 के पहले फेडरल कोर्ट यानी संघीय न्यायालय था, जिसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1937 को हुई थी। तो दोस्तों, 1937 से 1950 के बीच के चीफ जस्टिस थे मॉरिस ग्वेयर। इनका कार्यकाल 1 अक्टूबर 1937 से 25 अप्रैल 1943 तक रहा। इनके बाद एक्टिंग CJI थे श्रीनिवास वरदाचारी। इनका कार्यकाल 25 अप्रैल 1943 से 7 जून 1943 तक रहा। थर्ड फेडरल कोर्ट के CJI थे पैट्रिक स्पेंस। इनका कार्यकाल 7 जून 1943 से 14 अगस्त 1947 तक रहा। और लास्ट थे एच जे कनिया। दोस्तों, इनका कार्यकाल 14 अगस्त 1947 से 26 जनवरी 1950 तक रहा। तो दोस्तों, ये फेडरल कोर्ट के लास्ट CJI और सुप्रीम कोर्ट के फर्स्ट CJI थे। दोस्तों, अगर आप चीफ जस्टिस के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं, जैसे कि कौन से क्राइटेरिया के बेसिस पे चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया जाता है, किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, या फिर इनके क्वालिफिकेशन क्या होने चाहिए और CJI के पास कौन-कौन से एक्स्ट्रा पावर होती है, ये सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है। आप इस वीडियो को आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने चीफ जस्टिस की लिस्ट को कवर किया है। तो दोस्तों, अब हम 1950 के बाद से यानी कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के 1950 से लेकर अब तक के मुख्य न्यायाधीशों की लिस्ट देखते हैं। सो फर्स्ट चीफ जस्टिस थे हरिलाल जय किशुन दास कनिया। इनका जन्म 3 नवंबर 1890 को नवसारी में हुआ था, जो कि अब गुजरात में है। इनका कार्यकाल 26 जनवरी 1950 से 6 नवंबर 1951 तक रहा। दोस्तों, आपको बता दूं, चीफ जस्टिस की नियुक्ति और शपथ ग्रहण भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो इन्हें अपॉइंट भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। दोस्तों, CJI के पद पर नियुक्त होने से पहले ये कुछ समय के लिए बंबई उच्च न्यायालय में कार्यकारी न्यायाधीश बने और जून 1931 में ये उसी न्यायालय में अपर न्यायाधीश नियुक्त हुए थे। दोस्तों, इनकी मृत्यु पद पर रहते हुए यानी 6 नवंबर 1951 को हुई थी। इनके बाद सर्वोच्च न्यायालय के दूसरे मुख्य न्यायाधीश एम पी शास्त्री थे। इनका जन्म 4 जनवरी अठारह सौ नवासी को मंदा कोलाथुर में हुआ था, जो अब तमिलनाडु के तिरुवनंतमलाई में है। दोस्तों, इनका CJI का कार्यकाल 7 नवंबर 1951 से 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन तक रहा। भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा इन्हें अपॉइंट किया गया था। और दोस्तों, ये 1914 में मद्रास हाई कोर्ट में एडवोकेट के रूप में अपना करियर शुरू किए और इसके बाद ये फेडरल कोर्ट के न्यायाधीश बने थे। दोस्तों, मेहर चंद महाजन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के तीसरे न्यायाधीश थे। इनका जन्म 23 दिसंबर अठारह को कांगड़ा जिले के नगरोटा में हुआ था, जो अब हिमाचल प्रदेश में है। इनका कार्यकाल 4 जनवरी उन्नीस सौ चौवन से 22 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहा था। इससे पहले ये महाराजा हरि सिंह के शासनकाल के दौरान जम्मू और कश्मीर के प्रधानमंत्री थे। और दोस्तों, आपको मैं बता दूं, ये रेड क्लिफ आयोग में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उम्मीदवार थे और इन्होंने ही भारत और पाकिस्तान की सीमाओं को डिफाइन किया था। दोस्तों, इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 1913 में धर्मशाला में एज अ लॉयर स्टार्ट किया था और इसके बाद लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में कार्य किए थे। दोस्तों, भारत के चौथे मुख्य न्यायाधीश बिजन कुमार मुखर्जी थे। इनका जन्म 15 अगस्त अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और इनका कार्यकाल 23 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन से 31 जनवरी 1956 तक रहा और इन्हें भी अपॉइंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। इनके बाद पांचवें CJI सुधीर रंजन दास थे। इनका जन्म 1 अक्टूबर अठारह सौ चौरानवे को कलकत्ता में हुआ था। इनका कार्यकाल शुरू हुआ था 1 फरवरी 1956 को और ये 30 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को CJI के पद से सेवानिवृत्त हो गए। दोस्तों, इन्हें 1942 में कलकत्ता हाई कोर्ट के एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में एलिवेट किया गया था और उन्नीस सौ उनचास से 1950 तक ये दोस्तों पंजाब हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर थे। भारत के छठवें मुख्य न्यायाधीश भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा थे। इनका जन्म 1 फरवरी 1899 को बिहार के शाहाबाद जिला, जो अब भोजपुर जिला है, वहां हुआ था। ये 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से 31 जनवरी 1964 तक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर कार्यरत थे। दोस्तों, सातवें चीफ जस्टिस थे पीबी गजेंद्र गडकर। इनका जन्म 16 मार्च 1901 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के सतारा में हुआ था। इनका CJI का कार्यकाल 1 फरवरी 1964 से 15 मार्च उन्नीस तक रहा और इनको अपॉइंट भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा किया गया था। दोस्तों, 1945 में इन्हें बॉम्बे हाई कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया था। इसके बाद जनवरी 1956 में इन्हें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की बेंच में एलिवेट किया गया था और 1964 में भारत के मुख्य न्यायाधीश के पद पर थे। ये भारत सरकार के अनुरोध पर बहुत से आयोगों का नेतृत्व भी किए हैं, जैसे कि Central Law Commission, National Commission on Labour and the Bank Award Commission. आपको मैं बता दूं, 1972 में इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, अमल कुमार सरकार सर्वोच्च न्यायालय के आठवें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका CJI का कार्यकाल 16 मार्च उन्नीस से 29 जून उन्नीस तक रहा और इनको अपॉइंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा किया गया था। दोस्तों, इन्होंने कोलकाता में कलकत्ता हाई कोर्ट से वकालत का अभ्यास करके अपने करियर की शुरुआत की थी और जनवरी उन्नीस सौ उनचास में ये कलकत्ता हाई कोर्ट के न्यायाधीश बने। भारत के नौवें मुख्य न्यायाधीश कोका सुब्बा राव थे।
इनका जन्म 15 जुलाई 1902 को मद्रास प्रेसिडेंसी के राजमुंदरी में हुआ था। इनका कार्यकाल 30 जून उन्नीस से 11 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा। दोस्तों, इनको भी अपॉइंट राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा किया गया था और CJI की नियुक्ति से पहले इन्हें मद्रास हाई कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में और आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के रूप में और 31 जनवरी उन्नीस को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था। दोस्तों, इनके द्वारा दिया गया मोस्ट फ़ेमस जजमेंट था Golaknath versus state of Punjab, जहाँ इन्होंने फैसला दिया था कि मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, आपको मैं इस केस के बारे में विस्तार से बता देती हूँ। दोस्तों, हेनरी और विलियम गोलकनाथ दो भाई थे जिनके पास पंजाब के जालंधर में 500 एकड़ की भूमि थी। उन्नीस में पंजाब सरकार ने कहा था कि गोलकनाथ परिवार केवल 30 एकड़ ज़मीन अपने पास रख सकता है और बाकी का जो ज़मीन था उसका कुछ हिस्सा किराएदारों को मिलेगा और बाकी की ज़मीन सरकार अधिग्रहण करेगी। तो दोस्तों, सरकार के इस फैसले के खिलाफ गोलकनाथ परिवार हाई कोर्ट गए, लेकिन वहाँ वो केस हार गए थे। तो इसके बाद ये उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। दोस्तों, गोलकनाथ परिवार ने संविधान के आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में उन्नीस सौ तिरपन पंजाब भूमि अधिग्रहण कानून को ये कहते हुए चुनौती दी कि यह उनके संपत्ति रखने, अर्जित करने और उस पर किसी भी प्रकार का व्यवसाय करने का मौलिक अधिकारों का हनन करता है। तो दोस्तों, इस मामले में सबसे अहम मसला था कि क्या मौलिक अधिकारों को संशोधन किया जा सकता है। दोस्तों, इस मामले में उन्नीस सौ सड़सठ में सुप्रीम कोर्ट के 11 जजों की बेंच ने अपना फैसला सुनाते हुए अपने पहले के आदेश को पलटते हुए कहा था कि संसद को संविधान द्वारा दिए गए मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट की 11 जजों की बेंच ने यह फैसला सिक्स रेशियो फाइव के बेहद कम बहुमत से सुनाया था, जिसमें से छह जज इस फैसले के पक्ष में और पाँच विपक्ष में थे। लेकिन दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के इन फैसले से तत्कालीन इंदिरा गांधी सरकार ने उन्नीस सौ सड़सठ से 1973 तक संविधान में तीन संशोधन किए थे और ये संशोधन थे चौबीसवां, पच्चीसवां और छब्बीसवां संशोधन। आपको मैं इसके बारे में बता देती हूँ। चौबीसवें संविधान संशोधन से संसद को आर्टिकल 368 के तहत मौलिक अधिकारों समेत संविधान के किसी भी हिस्से के संशोधन का अधिकार दे दिया गया। पच्चीसवें संशोधन से संविधान में प्रदत्त संपत्ति के अधिकार को भी सीमित कर दिया गया और वहीं छब्बीसवें संशोधन में प्रीवी पर्स को समान सामाजिक व्यवस्था के खिलाफ बताकर रद्द कर दिया गया था। दोस्तों, इनके बाद भारत के दसवें मुख्य न्यायाधीश कैलाशनाथ वांचू थे। इनका कार्यकाल 12 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से 24 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक रहा।
दोस्तों, ये फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस से जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन तक इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे। इनके बाद भारत के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह थे। इनका जन्म 17 दिसंबर 1905 को लखनऊ में हुआ था। इनका कार्यकाल 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 16 दिसंबर 1970 तक रहा। इनको शपथ ग्रहण भारत के राष्ट्रपति जाकिर हुसैन के द्वारा दिलाया गया था। दोस्तों, मोहम्मद हिदायतुल्लाह भारत के पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे और ये मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश भी रहे। इसके अलावा दोस्तों, ये दो बार भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति और एक पूरे कार्यकाल के लिए भारत के उपराष्ट्रपति भी रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालय के बारहवें मुख्य न्यायाधीश जयंती लाल छोटेलाल शाह थे। इनका जन्म 22 जनवरी 1906 को अहमदाबाद में हुआ था। इनका कार्यकाल 17 दिसंबर 1970 से 21 जनवरी 1971 तक रहा। इनको अपॉइंट भारत के राष्ट्रपति वीवी गिरी के द्वारा किया गया। दोस्तों, इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में अहमदाबाद में एज ए लॉयर अपनी प्रैक्टिस शुरू की। आपको मैं बता दूं, ये गांधी जी हत्या मामले में नाथूराम गोडसे अन्य प्रतिवादियों पर मुकदमा चलाने वाली कानूनी टीम का हिस्सा थे। इसके बाद उन्नीस सौ उनचास में ये बॉम्बे हाई कोर्ट चले गए, जहां वे 10 साल तक जज रहे। देन अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया और दिसंबर 1970 में भारत के मुख्य न्यायाधीश बने। दोस्तों, इनके सेवानिवृत्ति के बाद 28 मई 1977 को गृह मंत्रालय ने जस्टिस जेसी शाह को शाह कमीशन के लिए नियुक्त किया था, जिसके ये अध्यक्ष थे। आपको हम बता दूं, यह आयोग भारत में आपातकाल के दौरान की गई ज्यादतियों की जांच के लिए केंद्र सरकार द्वारा जांच अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत स्थापित किया गया था। इनके बाद दोस्तों भारत के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश रहे सर्वमित्र सिकरी। इनका कार्यकाल 22 जनवरी 1971 से 25 अप्रैल 1973 तक रहा। इनको अपॉइंट वीवी गिरी के द्वारा किया गया था। दोस्तों, इन्होंने 1930 में लाहौर हाई कोर्ट में वकील के रूप में अपना लीगल करियर शुरू किया। फिर 1964 में इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और 1971 में CJI के रूप में नियुक्त किया गया। दोस्तों, ये बार से डायरेक्ट नियुक्त होने वाले सुप्रीम कोर्ट के पहले न्यायाधीश और पहले मुख्य न्यायाधीश थे। दोस्तों, Kesavananda Bharati versus state of Kerala मुख्य न्यायाधीश के रूप में इनके कार्यकाल के दौरान एक मेजर डिसीजन था। इनको भारत के संविधान के मूल संरचना सिद्धांत को रेखांकित करने का श्रेय दिया जाता है। आपको मैं keshvanand bharti case के बारे में बता देती हूँ। दोस्तों, ये विवाद केरल के एडनीर में स्थित 1200 साल पुराने हिंदू मठ की सैकड़ों एकड़ भूमि को केरल सरकार द्वारा अधिग्रहित करने के खिलाफ स्वामी केशवानंद भारती द्वारा दायर किया गया था। दोस्तों, इसे आजाद भारत के इतिहास में सुप्रीम कोर्ट में सबसे लंबे समय तक सुनवाई वाले केसों में से एक माना जाता है। लगभग यह केस 31 अक्टूबर उन्नीस से 23 मार्च 1973 तक चला था। दोस्तों, केशवानंद भारती ने आर्टिकल 26 के तहत ये कहा था कि देश के हर नागरिक को धार्मिक संस्था बनाने, अपनी धार्मिक संपदा का प्रबंधन करने और चल अचल संपत्ति जोड़ने का अधिकार है। दोस्तों, केशवानंद भारती मामले में तेरह जजों की बेंच बनाने का फैसला किया गया, क्योंकि मैंने आपको बताया था गोलकनाथ मामले में कोर्ट पहले ही ग्यारह जजों की बेंच फैसला दे चुकी थी। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की तेरह जजों की बेंच ने इस मामले में 24 अप्रैल 1973 को फैसला सुनाते हुए सरकार द्वारा किए गए चौबीसवें संविधान संशोधन को मान्यता दे दी। दोस्तों, यह फैसला सेवन रेशियो सिक्स के न्यूनतम अंतर से दिया गया, यानी कि सात जजों ने पक्ष में फैसला दिया और छह जजों ने विपक्ष में। दोस्तों, कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि संसद के पास संविधान के किसी भी भाग की तरह ही मूल अधिकारों में भी संशोधन का अधिकार है, लेकिन कोर्ट ने साथ में ये भी कहा कि संसद संविधान की आधारभूत संरचना यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर में कोई परिवर्तन नहीं कर सकती है और ना ही उसका मूल स्वरूप बदल सकती है। हालाँकि दोस्तों, केशवानंद भारती ये केस हार गए थे, लेकिन ये केशवानंद भारती केस संविधान, संसद और न्यायपालिका के बीच संतुलन स्थापित करने का कार्य किया। दोस्तों, इनके बाद भारत के चौदहवें मुख्य न्यायाधीश अजीत नाथ रे थे। इनका जन्म 29 जनवरी 1912 में हुआ था। इनका कार्यकाल 26 अप्रैल 1973 से 27 जनवरी 1977 तक रहा। इन्हें भी अपॉइंट राष्ट्रपति वीवी गिरी के द्वारा किया गया और बार था इनका कलकत्ता हाई कोर्ट। दोस्तों, केशवानंद भारती केस के तेरह जजों के बेंच में ये भी शामिल थे और इनका डिसीज़न माइनॉरिटी जजों के फेवर में था। और दोस्तों, अगर आपने ये वीडियो देखा है तो इस वीडियो में मैंने बताया है कि CJI की नियुक्ति किस प्रकार से होती है। लेकिन दोस्तों, CJI की नियुक्ति को लेकर दो बार अपवाद भी हुए हैं। आपको मैं बता दूँ, 1973 में जस्टिस ए एन रे को तीन सीनियर जजेस को सुपरसीड करके CJI नियुक्त किया गया था। और नेक्स्ट मैं अभी आपको आगे बताती हूँ। दोस्तों, मिर्जा हमीदुल्ला बेग भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश रहे। इनका जन्म 22 फरवरी 1913 को लखनऊ में हुआ था और इनका CJI का कार्यकाल 29 जनवरी 1977 से 21 फरवरी 1978 तक रहा और इन्होंने भारत के राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद द्वारा मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली और बार इनका था इलाहाबाद हाई कोर्ट। दोस्तों, CJI की नियुक्ति को लेकर जो दूसरा एक्सेप्शन था वह था कि 1977 में जस्टिस हंसराज खन्ना को सुपरसीड करके जस्टिस मिर्जा हमीदुल्ला बेग को CJI के पद पर नियुक्त किया गया था। दोस्तों, भारत के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश y.v chandrachud थे। इनका पूरा नाम यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ था। इनका जन्म 12 जुलाई 1920 को पुणे में हुआ था।
इनका कार्यकाल 22 फरवरी 1978 से 11 जुलाई 1985 तक रहा और इनको अपॉइंट नीलम संजीवा रेड्डी के द्वारा किया गया था। दोस्तों, ये अब तक के सबसे लंबे समय तक सेवारत मुख्य न्यायाधीश थे। दोस्तों, ये बहुत से इंपॉर्टेंट जजमेंट पे इन्वॉल्व थे। इनमें से कुछ जजमेंट थे हैबियस कॉर्पस केस, जिसे ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla case के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, अगर इस केस के बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं एक न्यू वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेन कर दूंगी। नेक्स्ट जजमेंट में इन्वॉल्व थे मिनर्वा मिल्स केस और शाहबानो केस। दोस्तों, पीएन भगवती भारत के सत्रहवें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका जन्म 21 दिसंबर 1921 को अहमदाबाद में हुआ था। ये 12 जुलाई 1985 से 20 दिसंबर 1986 तक उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे। इनको अपॉइंट राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा किया गया। दोस्तों, इन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट से अपने करियर की शुरुआत की। इसके बाद जुलाई 1960 में इन्हें गुजरात हाई कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया। आपको मैं बता दूं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पीएन भगवती ने भारतीय न्यायिक प्रणाली के लिए जनहित याचिका और पूर्ण दायित्व की अवधारणाओं को इंट्रोड्यूस किया था। और दोस्तों, 2007 में पीएन भगवती को सार्वजनिक मामलों में भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। भारत के 18वें मुख्य न्यायाधीश थे रघुनंदन स्वरूप पाठक। इनका जन्म 25 नवंबर 1924 को हुआ था। इनका कार्यकाल 21 दिसंबर 1986 से 18 जून उन्नीस सौ नवासी तक रहा। इनको अपॉइंट राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा किया गया और इन्होंने अपनी प्रैक्टिस इलाहाबाद हाई कोर्ट से शुरू की और उन्नीस सौ बासठ में ये इलाहाबाद हाई कोर्ट में न्यायाधीश बने। दोस्तों, CJI टेन्योर के बाद ये उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक इन्हें अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के 19वें मुख्य न्यायाधीश ई एस वेंकटरमैया थे। इनका कार्यकाल 19 जून उन्नीस सौ नवासी से 17 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक रहा और इन्हें अपॉइंट राष्ट्रपति रामास्वामी वेंकटरमन के द्वारा किया गया था। और दोस्तों, ये 1970 में कर्नाटक हाई कोर्ट के जज अपॉइंट किए गए थे। भारत के 20वें मुख्य न्यायाधीश एस मुखर्जी थे। इनका जन्म 1 जून 1927 को कलकत्ता में हुआ था। दोस्तों, ये 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 25 सितंबर 1990 तक उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे। इन्होंने भारत के राष्ट्रपति रामास्वामी वेंकटरमन द्वारा मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली थी और बार थी इनकी कलकत्ता हाई कोर्ट। दोस्तों, इक्कीसवें CJI रंगनाथ मिश्र थे। इनका जन्म 25 नवंबर 1926 को ओडिशा के बानपुर में हुआ था। इनका कार्यकाल 26 सितंबर 1990 से 24 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा और इनको अपॉइंट रामास्वामी वेंकटरमन के द्वारा किया गया था। दोस्तों, ये उन्नीस में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के फर्स्ट चेयरमैन रहे हैं। भारत के 22वें मुख्य न्यायाधीश के एन सिंह थे। इनका कार्यकाल 25 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा और इन्हें भी अपॉइंट राष्ट्रपति रामास्वामी वेंकटरमन के द्वारा किया गया। दोस्तों, ये 1972 में इलाहाबाद हाई कोर्ट के परमानेंट जज अपॉइंट किए गए थे। और दोस्तों, इनका मुख्य न्यायाधीश का कार्यकाल अब तक के सभी मुख्य न्यायाधीशों के कार्यकाल से बहुत ही कम दिनों का रहा है। भारत के तेईसवें मुख्य न्यायाधीश मधुकर हीरालाल कनिया थे। इनका जन्म 18 नवंबर 1927 को बॉम्बे में हुआ था और इनका कार्यकाल 13 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से 17 नवंबर उन्नीस सौ बानवे तक रहा और बार था इनका बॉम्बे हाई कोर्ट। दोस्तों, चौबीसवें CJI रहे ललित मोहन शर्मा। इनका जन्म 12 फरवरी 1928 को गया में हुआ था। इनका कार्यकाल 18 नवंबर उन्नीस सौ बानवे से 11 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे तक रहा और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा के द्वारा किया गया था और बार इनका था पटना हाई कोर्ट। दोस्तों, भारत के 25वें मुख्य न्यायाधीश एम एन वेंकटचलैया थे। इनका कार्यकाल 12 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे से 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे तक रहा और इन्हें भी अपॉइंट राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा के द्वारा किया गया। और दोस्तों, इन्हें 2004 में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, आपको मैं बता दूं, भारत में अब तक सैंतालीस मुख्य न्यायाधीश हैं और ये वीडियो ज्यादा लंबी ना हो इसलिए मैंने इस वीडियो को दो पार्ट में कवर किया है। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको छब्बीसवें मुख्य न्यायाधीश से लेकर अभी तक के सभी मुख्य न्यायाधीशों के बारे में बताऊंगी। तो दोस्तों, आशा करती हूँ अभी तक मैंने जितनी CJI की लिस्ट विस्तार से बताई है वो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और आपके जो भी सुझाव हो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Learn For Job को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.